नमस्कार दोस्तों, RAJESH AYURVEDIC TIPS channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं पिछले कई साल से अपने यूट्यूब चैनल पर आपको लगातार औषधि पौधों की जानकारी देता आ रहा हूँ और मैं ये कोशिश करता हूँ कि आपको नए नए पौधों की जानकारी कराऊँ ताकि आपको नई नई जानकारियाँ मिलें और दोस्तों मित्रों आपको अधिक से अधिक स्वास्थ्य लाभ प्राप्त हों। आइए आज का पौधा कौन सा है उससे मिलाता हूँ आपको।
दोस्तों मित्रों, जो सहजता से पौधे हमारे घरों के आसपास मिल जाते हैं उनका प्रयोग करना आसान होता है, इसीलिए मैं ये देखो पौधा है, ये आप अक्सर आप अपने घरों के आसपास देखेंगे और इस प्रकार से देखिए इस पौधे की पत्तियां होती हैं। ये देखिए, ये इस प्रकार से देखिए दोस्तों मित्रों इसकी पत्तियां होती हैं और ये इस प्रकार से इसकी बनावट होती है और ये देखिए इस प्रकार का ये फूल होता है इसमें। ये पौधा आपके घरों के आसपास अक्सर आपको नालियों के किनारे नमी वाले स्थानों पर मिलता है। ये पौधा बहुत सारे रोगों में फ़ायदा करता है। ये डायबिटीज़ को कंट्रोल करता है, हार्ट को तंदुरुस्त रखता है और ये चर्म रोग है, घाव है, फोड़ा फुंसी है और कोलेस्ट्रॉल को भी कम करता है, हृदय को तंदुरुस्त बनाता है। ये ये लीवर को डिटॉक्स करता है और शरीर के तमाम तरह की विषाक्त जो जहर होता है शरीर का उसको भी निकालता है। इसके अलावा दोस्तों मित्रों ये जो पौधा है ये कैंसर से भी बचाव करता है। गठिया का इलाज इससे आप कर सकते हैं। इससे ब्लड प्रेशर भी ठीक होता है और तमाम तरह के इससे आप औषधि फ़ायदे ले सकते हैं। ये चर्म रोगों को भी ठीक करता है, दांत खाज खुजली और सूजन, घाव, ये सभी प्रकार की समस्याओं में आप इस पौधे का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप इस पौधे को ध्यानपूर्वक देख लीजिए। इस प्रकार से देखिए इसकी ये बनावट होती है और इस प्रकार से ये इसकी पत्तियां हैं, ये फूल हैं, ये और फूल सूखने के बाद इस तरह से हो जाते हैं। ये देखिए जब ये फूल सूख जाते हैं तो इस प्रकार से दिखाई देते हैं। इससे भी आप इस पौधे को आसानी से पहचान सकते हैं। दोस्तों मित्रों इसका मैं एक प्रयोग आपको बता रहा हूँ जो आप कर सकते हैं घर में, और ये प्रयोग जो है आप अपने बालों के लिए कर सकते हैं। आजकल बाल झड़ने की समस्याएं आम होती जा रही हैं। छोटे-छोटे जो नवयुवक हैं उनके भी बाल झड़ने लगे हैं, तमाम तरह की रोग दोष उत्पन्न होते हैं। तो इस ये बाल झड़ने की जैसी समस्याओं में ये पौधा बहुत ही फ़ायदा करता है। करना क्या है आपको, आपको नारियल के तेल में कुछ ऐसी ये पत्तियाँ इतनी सी ऐसे तोड़ लेना है और इनको कूट कर नारियल के तेल में पका लेना है और तब तक पकाना है जब तक ये इसका पानी पूरी तरह से ना ख़त्म हो जाए, सिर्फ तेल तेल ही बचे और उसको रुई से छान कर आप शीशी में भर कर रख लीजिए और उसको शाम को सोते समय डेली सिर की मसाज करने से बाल झड़ने बंद हो जाते हैं और नए बाल भी उगने लगते हैं और बाल काले भी होते हैं। इस प्रकार से ये घमरे का पौधा जो है बालों के लिए बहुत ही अच्छा है और ये बालों के ऊपर आप इसका प्रयोग करके देखेंगे तो ये महंगे से महंगे जो आप बाज़ार से तेल लेकर आते हैं उनसे अच्छा साबित होगा और निश्चित रूप से बाल झड़ने बंद हो जाएंगे। और इस प्रकार से दोस्तों मित्रों ये पौधा है, इसको आप पहचान लीजिए, ये आपके घरों के आसपास ज़रूर मिल जाएगा। और अगर मिल जाए तो इन पौधों को आप संरक्षित करिए, उनकी देखरेख करिए, ताकि क्योंकि पौधे बहुत तेज़ी से विलुप्त हो रहे हैं। अगर ये विलुप्त हो जाएंगे तो फिर हमारे लो हमारा आपका भी जीवन संकट में ही समझिए। इसलिए इन औषधियों को हमें आगे आने वाली पीढ़ी तक पहुंचाना है। दोस्तों मित्रों, ये वीडियो मैं यहीं पर समाप्त करता हूँ। आपका दोस्त राजेश किसी नए पौधे के साथ फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।